यहाँ पर मुंबई रेल डिवीजन में मेंटेनेंस का काम किया जा रहा है। मुंबई rail division central railway के तहत आती है। रेलवे ट्रैक का मेंटेनेंस करने के लिए मुंबई रेल डिवीजन ने मेगा ब्लॉक लिया था और 7 फरवरी को रेलवे ट्रैक की Tamping और बैलास्टिंग का काम पूरा कर लिया गया। इसी के साथ रेलवे लाइन पर बिजली के काम को भी पूरा किया गया। इसमें कांटेक्ट वायर की टूट-फूट और सिगनलिंग के कामों को पूरा किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से Tamping की जा रही है और ये जो दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर जो रेलवे ट्रैक पर बिजली की सप्लाई होती है उसके कांटेक्ट वायर को सही किया जा रहा है और देखा जा रहा है कोई घिसा हुआ कांटेक्ट वायर तो नहीं है, अगर है तो उसको तुरंत बदल दिया गया। रेल मंत्रालय के मुताबिक अगस्त 2020 से शुरू हुई किसान रेलों का सिलसिला तेजी से आगे बढ़ रहा है। अब तक तकरीबन 200 किसान रेल चलाई जा चुकी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तेलंगाना की पहली किसान रेल वारंगल से पश्चिम बंगाल के Barasat के लिए हल्दी लेकर निकल रही है। किसानों को किसान रेल की वजह से देश के किसी भी कोने में अपना माल बेचने की आजादी मिली है। इससे किसानों को अपनी फसल का सही दाम मिल रहा है और उपभोक्ताओं को कम कीमत पर अच्छी हल्दी मिल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ट्रेनों में माल चढ़ाया जा रहा है और आने वाले दिनों में और ज़्यादा किसान रेल अलग-अलग इलाकों में चलाई जाएंगी। किसान रेल की वजह से किसानों की तमाम फसलें अलग-अलग इलाकों में भेजी जा रही हैं। इससे तय समय पर ये उत्पाद मार्केट में पहुंच पाते हैं। दूसरी सबसे बड़ी बात है, जिन बाजारों से ये उत्पाद दूसरे मार्केट में पहुंच रहे हैं वहां पर उनको अच्छी कीमत मिल रही है। ये तो हुई तेलंगाना की पहली किसान रेल की बात, लेकिन अब बात करते हैं जो भारतीय रेलवे है वो किसान रेल पर ज्यादा जोर दे रही है। इसी दिशा में रेलवे ने महाराष्ट्र के उदगीर से गुजरात के गांधीधाम के लिए सोयाबीन की लोडिंग शुरू की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लोडिंग की जा रही है और ये जो किसान रेल हैं वो किसानों के लिए काफी आकर्षक साबित हो रहे हैं। वजह यह है कि इसमें किसानों को माल ढुलाई में केंद्र सरकार 50% की सहायता देती है। यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से इन ट्रेनों को चलाया जा रहा है, क्योंकि आने वाले दिनों में और ज़्यादा किसान रेल आपको देश के अलग-अलग हिस्सों में चलती हुई नजर आएंगी।
तमाम ऐसी जगहें हैं जहाँ पर फसल अच्छी होती है, लेकिन स्थानीय मंडी में कीमत अच्छी नहीं मिल पाती है। लिहाजा किसानों के लिए एक नया रास्ता निकला है कि वो किसान रेल के जरिए देश के किसी भी कोने में अपनी फसल भेज सकते हैं। इससे किसानों को अपनी फसल का बेहतर दाम मिलेगा तो वहीं उपभोक्ताओं को अच्छे कृषि उत्पाद।